बिस्मिल्लाहिरोह्मनिरोहिम अस्सलामुलेकुम दिस डॉक्टर मदीह रोम आइस आइसी पीएचे सारवाय के तुड़ेवर टॉपिक ओफ लेक्चर इस हामून फॉप्ट लेक्चर और हामून फिफ लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम फॉर्थ लेक्चर को का समरायस तब तक आपको जो नेक्स्ट या कमिंग लेक्चर है वो क्लियर समझ नहीं आएगा तो हमने पढ़ा था कि हार्मून्स या हम एंडोक्राइन लॉजिक का चप्टर करें जिसमें हार्मून्स पढ़े थे हार्मून्स को हमने क्लासिफाई किया था उनकी कैमिकल नेचर की बे ग्लाइको प्रोटीन के हार्मून है HCG, Human Chronic Neidotropic हार्मून, TSH, Thyroid Stimulating हार्मून, LH, Luteinizing हार्मून और एरित्रोपाइटेन जिसके अप्रिवेशन हमने की थी EPO थर्ड क्लास है हार्मून की स्टीरॉइड, स्टीरॉइड कॉलेस्टोल डेरिवेटिब्स होते हैं, स्टीरॉइड में हमने फर्दर जो एक्जाम्पल हार्मून्स की और जो ग्लैंड हमने डिसकस किये थे वो हैं Adrenal Cortex, Adrenal Cortex release करता है Eldosterone हार्मून, Eldosterone, Cortisol and Adrenal Androgens फिर Overees हैं, Overees से release होने वाले estrogen and progesterone, ये दोना स्टीरॉइड ये नेचर है, देन टेस्टेस, टेस्टेस से release होने वाला टेस्टोस्टीरॉइड ये नेचर है तो previous lecture में हमने, lecture fourth में हमने दो classes discuss की थी, हार्मून की, glycoprotein and steroid और class peptide जो के first class है, वो हम third lecture में discuss कर चुके हैं तो अब तक हमारी तीन classes हैं हार्मून्स की, जो के हम discuss कर चुके हैं तो further lecture में हमारे पास दो और classes है, जिसमें से fourth class है, amino acids स्टार्ट करने से पहले आपको उसकी structure देखनी होगी, वैसे amino acid का chapter हम कर चुके हैं लेकिन amino acid अगर आप इसकी structure देखो, इसमें आपको alpha carbon नजर आएगा, उस alpha carbon के साथ four groups attached है four groups हैं, जिसमें से rl, kyle, hydrogen है, carbosalic acid है और amine group है इन four groups में से दो obviously function group हैं, जो के carbosalic acid और amine जिसकी वज़ा से इस structure का नाम हुआ amino acid carbosalic acid की वज़ा से acid और amine group की वज़ा से amino acid तो ये पूरी structure का नाम amino acid इन ही दो function group की base पे हैं, ये सारे points हम chapter amino acid में discuss कर चुके हैं इसके अलावा हमें पता है कि ये जो r, यानि alkyl group attach होगा, इसी की base पे आपके amino acid के जो characteristics हैं, वो specify हो जाते हैं यानि कि उसके जो characteristics हैं, वो change हो जाएंगे, जो भी amino acid होगा, उसके characteristics depend करते हैं, इस r पे इस r side chain पे यहां पे जो भी group attach होगा, उसकी वज़े से आपको आपका जो amino acid हो जाएगा, इधर यहां पे acidic group है, आपके amino acid की nature या उसके characteristics, acidic हो जाएंगे, अगर यहां पे basic group है, तो आपका amino acid basic city शोग करेगा सेम इसी तरह से, आज जो हम discuss करेंगे, hormones में हमारे पास जो amino acid है, वो amino acid tyrosine derivative है, यहां पे amino acid को इतना detail में revise करने का मकसद यही है, कि हम tyrosine derivatives की according इसको समझ सकें, तो tyrosine आप सबको पता है, कि यह aromatic side chain containing amino acid है, यह ऐसा amino acid है, जिसमें इस R की जगा, यह सामने आपके structure है, tyrosine की, इसमें इस R की जगा, alkyl chain की जगा, यहां पे aromatic या cyclic ring शोग हो रही है, तो यहां पे यह cyclic ring या aromatic ring, tyrosine की structure को जो show कर रही है, तो हम tyrosine को categorize करते हैं, aromatic side chain containing amino acid में, यानि tyrosine ऐसा amino acid है, जिसमें side chain या alkyl group या R की जगा पे जो structure attach होगी, वो ring की form में होगी, वो cyclic ring की form में होगी, वो aromatic ring होगी, तो हमने उसको tyrosine को classify किया था, aromatic side chain containing amino acid में, तो यह ऐसा amino acid है, जिसकी side chain ring की form में होगी, तो अब हम चलते हैं अपने amino acid की तरफ, हमारे वो हार्मोन जो के amino acid नेचर हैं, तो आपकी textbook के page number 39 पे, fourth class है, हार्मोन की amino acid, amino acid में आपको नीचे नज़र आ रहा है, bracket में, के टाइरोसीन derivatives होते हैं, फिर उसके बाद, example में आपके पास सिर्फ एक gland है, वो है thyroid gland, thyroid gland को हमने previous lecture में, slide में discuss किया था, के thyroid gland कहां होते हैं, तो ये at the base of neck होते हैं, ये butterfly shape होंगे, तो thyroid gland में, जो वो हार्मोन, जो के amino acid नेचर हैं, वो है T3 और T4, ये T3 और T4 आप इससे पहले भी पढ़ चुके हो, अगर आपको याद हो तो, non-standard amino acid में, iodinated amino acid में, ये दोनों structure हैं, इसको अगर आप नोट करो, first structure है टाइरोसीन की, ये टाइरोसीन, aromatic side chain containing amino acid है, ये टाइरोसीन, aromatic side chain containing amino acid है, यानि कि ये ऐसा amino acid है, जिसमें आपको ring नजर आ रही है, तो ये है टाइरोसीन, first structure में, second structure में अगर आप देखो, तो T4, ये वो हार्मोन है, जो के thyroid gland से release हो दिखा हुआ है, तो ये second structure में आपको ये show हो रहा होगा, कि इसमें 2 rings attach है, और इसमें 4 iodine के group attach है, तो ये T4 जो है, ये ये ही show कर रहा है, कि इसमें 4 iodine के group attach होंगे, तो ये T4 है, next structure में अगर आप देखो, तो T3 में 3 iodine के groups attach है, वैसे ही 2 rings है, पहले ring जो है वो टाइरोसीन ह और चुंकि ये टाइरोसीन derivative है, तो इसमें एक और रिंग आकर उसके साथ attach है, जिसमें further iodine के attachment होती जाएगी, तो ये structure है T3 की, ये structure सिर्फ समझने के लिए ये आपने याद बिल्कुल नहीं करने ही, याद आपने सिर्फ ये ही करना है, कि 4th class है, हार्मून्स की 4th class है, amino acid ह amino acid, ये जो amino acid होते हैं, टाइरोसीन derivative होंगे, मतलब ये ऐसे amino acid होंगे, जिनकी structure टाइरोसीन से derive होई होगी, और इसकी example में हमारे पास gland है, वो है thyroid gland, thyroid gland हम पहले discuss कर चुके हैं, thyroid gland के वर्दर दो हामून्स है, T3 and T4, T3 and T4 के दोनों structure आपके समने हैं, लेकिन आपने याद य ताइरोसीन नहीं है, यहाँ थाइरोनीन है, ट्राइडो थाइरोनीन और T4 है ट्राइडो थाइरोनीन जिसको आप थाइरोकसिन भी कह सकते हो, ट्राइडो थाइरोनीन थाइरोकसिन, ट्राइडो थाइरोनीन, T3, ट्राइडो थाइरोनीन, T4, ट्राइडो थाइरोनीन और ह हम इसको T4 को हम थायरॉक्सीन भी कह सकते हैं तो यह हमारी थी फॉर्स क्लास अमईनो एसिद को हम डिसकस कर रहे थे ताब यह है थायरवाइड सिस्टम थायरवाइड सिस्टम के बारे में समझना इसलिए यह यहां पर explain किया जा रहा है क्योंकि यह सारे जो हार्मून्स हम इससे पहले डिसकस कर चुके हैं आपको टॉप पे नज़र आ रहा है हाइपो थेलमस हाइपो थेलमस में हमने पढ़ा था है कि इसमें रिलीजिंग या इनिविटरी हार्मून होते हैं तो हाइपो थेलमस जो हार्मून रिलीज करेगा जो के थायरोट्रॉपिन रिलीजिंग हार्मून टी आरेच है नामसिष्ट पता चल रहा है कि यह रिलीजिंग हार्मून है तो यह रिलीज करवाएगा किसी दुसरे हार्मून की तो वो कौन सा हार्मून है जिसकी वो रिलीज करवाएगा rend 치ortunity hormone ट्ये सेच हैसे थाइरवाइड di stuArma क्या करेगा द्येट करेगा सीभी नाम से शुल हो रहा करेगा थाइरवाइड ग्लैंड को धायरवीड ग्लैंड कहा है में यह उस हुआ सुअर ठीयार में किया करेंगे एंप यहांड दो हर्मोन केंट हैंट Dieu जिसका फर्दर बॉडी में फंक्शन है कि वो मेटबॉलिजम इंक्रीज करवाता है ग्रोथ और डिवेलप्मेंट में रोल प्ले करता है यह सारे फंक्शन आपने चेप्टर आमाइनो एसिट में पढ़े है तो यहां पे अगर आप इनको स्किप करते हो तो भी ओके क्यों लेकिन हर्मून अमाइनो एसिट इन नेचर है क्योंकि अभी हम कलास पढ़व रहे हैं अमाइनो एसिट तो इन में से जो हर्मून अमाइन एसिट नेचर है वो है टी त killers और नेक्स स्लाइड में ये आपके सामने स्रक्चर है इसमें आपको सामने नजर आ रहा है टाइरोसीन अब ये स्रक्चर क्यों शो की गई है क्योंकि अभी हम जो further class पढ़ेंगे अभी हमने जो previous class पढ़ी है वो है amino acid पढ़ेंगे फिफ्ट हार्मून की जो class हम पढ़ेंगे वह वह जब अमाइंस हम पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वह भी टाइरोसीन डेरिवेटीव ही है ये सिर्फ इस पॉइंट को क्लियर करने के लिए आपको इस लाइड शो की गई है कि टाइरोसीन में आप देख अब कर रही है टाइरोसीन से तो ये भी टाइरोसीन डेरिवेटीव ही है तो मतलब ये कि Says面गे उस अगें, page number 39, class 5th, amines, amines, यही point जो मैं आपको कह रही थी, जिसके लिए हमने previous slide देखी थी, तो amines के नीचे bracket में लिखा हुए tyrosine derivative, amines tyrosine derivatives होते हैं, अब इसमें आपके पास जो हार्मून हैं, वो हैं सिर्फोर सिर्फ, आपके पास चार एक्जामपल हैं, acetylcholine, apinephrine, norepinephrine and melatonin, again repeat कर रही हूँ, acetylcholine, apinephrine, norepinephrine, melatonin, अच्छा मैं यह point बार-बार repeat करती हूँ, यह सिर्फोर सिर्फ इसले, ताकि यही point आप भी बार-बार repeat करें, एक दफा मैंने पढ़ लिया, एक दफा आप भी मेरे साथ पढ़ें, ताकि इस तरह से यह वाले जो points होगे, आ neurotransmitter है, acetylcholine के बारे में further detail हम next slide में देखते हैं, लेकिन फिलहाल बाकी हार्मोन्स को discuss करते हैं, एपीनफरीन है, आप इसको adrenaline भी कह सकते हो, एपीनफरीन को हम adrenaline भी कहेंगे, and norapinephrine का synonym क्या है, noradrenaline, एपीनफरीन का synonym है, adrenaline, norapinephrine का synonym है, noradrenaline, यह दोनों भी neurotransmitter है, last हमारे पास जो हार्मोन है, amine class का वो है, melatonin, melatonin का function है कि यह regulate करता है, sleep-wake cycle को, मतलब यह कि सोने और उठने का जो cycle है, सोने और जागने का जो cycle है, यह उसको regulate करता है, अब हम further slide में discuss करेंगे, acetylcholine, apinephrine, norapinephrine के glands को, लेकिन उससे पहले, आज का जो आपका question है, आज क melatonin का gland कौन सा है, question यह है कि melatonin का gland कौन सा है, melatonin कौन से gland से release होता है, क्योंकि melatonin हामून है, तो यह किसी gland से release होगा, तो इसके gland का नाम क्या है, फिर जब आप वो मुझे बता देंगे, तो इन्शालला नेक्स लेक्चर में हम उसको और जादा डिटेल में discuss करेंगे, तो अभी हम जो डिसकस कर रहे थे हमारा हामून था, माइन्स की class में, जो फर्स हमारे पर एक्जाम्पल थी, ऐसी रेलकॉलीन, तो यह ऐसी रेलकॉलीन है, जैसे हमने डिसकस किया, कि यह निरो ट्रांस्मिटर है, तो यह क्या करेगा, यह signals को, यह impulses को transmit करेगा, impulses को एक ज में यहाँ पर होगा, और यह junction में release होगा, लेकिन कब release होगा, when nerve impulse is arrived, तो यह तब यह इस junction में release हो जाएगा, और अपना जो signal है, यह impulse है, उसको transmit करेगा, यह transport करेगा, nerve से muscles की तरफ, next हम discuss करेगे थे, अपिनेफरीन और नौर अपिनेफरीन को, तो यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, कि अपिनेफरीन और अपिनेफरीन कहां से release होता है, हम यह discuss कर चुके हैं, इससे पहले kidney को, kidney से उपर, top of the kidney, adrenal gland होता है, adrenal gland के दो पार्ट है, adrenal cortex और adrenal medula, तो adrenal medula से release होने वा and adrenaline और नौर अटरिनलीन भी कह सकते हैं, epinephrine को हम adrenaline कहेंगे, नौर अपिनेफरीन को हम नौर अटरिनलीन भी कह सकते हैं, यह दोनोंच के सिरानिम हैं, तो यहाँ तक हमारा आज का lecture खतम हुआ, अब तक हमने starting से लेकर जो पढ़ा है, हमने hormones discuss किये थे, हमने उसके बाद endocrine log पिर उसके बाद हार्मोन की जो टाइप्स in on the basis of the Erection जिसमें लोकल हर्मोन जेनर वपेलर इसकिया था फिर उसके बाद हमांगते classes पे on the basis of chemical nature फिर हमने उसमें डिसकस किये थी फर्स class थी हमारी peptide second one glycoprotein third है steroid fourth है amino acid and fifth one is amine और इन सब के हमने सारे हार्मून्स डिटेल में डिसकस किये थे और उनके glands भी next lecture में इंशाला यही जो अब तक स्टार्ट से लेकर अब तक जो हमाइस सक हमने जो पढ़ा है इसका एक समराइस आपको मैं एक लेक्चर दूंगी जिसमें आपको जादा और clear याद हो जाएगा तो यह सब जब आपको अच्छे से याद हो जाए यहां तक points clear हो जाए तो फिर उसके बाद हम हमारा next topic कि स्टार्ट करेंगे जो कि हैं growth hormone तब तक के लिए